Hello students, the Xtra Education channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको एक और जीवन परिचय को लेकर आया हूँ। यह जीवन परिचय बहुत ही इम्पोर्टेंट जीवन परिचय, क्योंकि यह एग्जाम में बार बार आता है, हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इम्पोर्टेंट जीवन परिचय है। ठीक है, यह जीवन परिचय है संत कबीर दास का। किसका है? संत कबीर दास का है यह जीवन परिचय। सबसे पहले हम इसका जीवन परिचय पढ़ेंगे, उसके बाद इसकी जो कृति यानी कि जो प्रमुख रचना है उसको पढ़ेंगे, उसके बाद इसका साहित्यिक परिचय और लास्ट में भाषा शैली पढ़ेंगे। ठीक है, शुरुआत में हम इसका जीवन परिचय पढ़ेंगे। जीवन परिचय इसका इस प्रकार है। संत कबीरदास हिंदी साहित्य के भक्ति काल के एक महत्वपूर्ण कवि हैं। यानी जो संत कबीरदास जी हैं हिंदी साहित्य के भक्ति काल, कौन सा काल है? भक्ति काल के एक महत्वपूर्ण कवि हैं। ठीक है, यानी कि एक इम्पोर्टेंट कवि है। इनका जन्म लगभग सन तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में उत्तर प्रदेश के वाराणसी लहरतारा नामक स्थान में हुआ था। ठीक है, यानी कि जो संत कबीरदास जी, इनका जन्म लगभग तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में उत्तर प्रदेश के वाराणसी लहरतारा नामक स्थान है, वहां पर इनका जन्म हुआ था। ठीक है, क्लियर। उसके बाद आगे है कबीर दास का पालन पोषण जुल्हा दंपति नीरू और नीमा ने किया। यानी जो कबीर दास जी है उनका जो पालन पोषण है ने जुल्हा दंपति, किसने? जुल्हा दंपति नीरू और नीमा ने किया। ठीक है, उसके बाद आगे है कबीर का विवाह लोई नामक महिला से हुआ। यानी कि जो इसका जो विवाह हुआ था, इसकी शादी हुई थी, लोई नामक महिला थी, उससे इसका विवाह हुआ कबीर का। उसके बाद जिससे इन्हें कमाल एवं कमाली के रूप में दो क्रमश पुत्र एवं पुत्री पैदा हुए। यानी जिससे इनका विवाह हुआ था लोई नामक महिला से, इससे एक तो इससे कमाल एवं कमाली के रूप में दो क्रमश पुत्र और पुत्री पैदा हुए। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। उसके बाद आगे है जैसे कि इस प्रकार है, कबीरदास वैष्णव संत आचार्य रामानंद को अपना गुरु बनाना चाहते थे। यानी जो कबीरदास जी है वो वैष्णव संत आचार्य रामानंद को अपना गुरु बनाने चाहते थे। ठीक है, क्लियर। उसके बाद लेकिन उन्होंने कबीरदास को शिष्य बनाने से मना कर दिया। यानी जो संत आचार्य रामानंद है उन्होंने जो कबीरदास को शिष्य बनाने से मना कर दिया, यानी कि उसका गुरु बनने से मना कर दिया। कबीर अपने ही मन ही मन में ये सोच रहे थे कि स्वामी रामानंद को हर कीमत पर अपना गुरु बनाऊंगा। यानी जो कबीर जी वो अपने मन ही मन में ये सोच रहे थे कि स्वामी रामानंद को हर कीमत पर अपना गुरु बनाऊंगा, ये सोच रहे थे कबीर दास। ठीक है, इसके लिए कबीर के मन में एक विचार आया कि स्वामी रामानंद जी सुबह चार बजे गंगा स्नान के लिए जाते हैं। यानी कि इसके लिए जो कबीर दास है उसके मन में एक विचार आया कि स्वामी जो रामानंद जी हैं वो सुबह चार बजे गंगा स्नान के लिए जाते हैं। ठीक है, तो मैं भी तो मैं भी उनसे पहले जाकर गंगा किनारे बसे सीढ़ियों पर लेट जाऊंगा। और उन्होंने ऐसा ही किया। यानी जो संत कबीर दास जी उनके मन में एक विचार आया था कि स्वामी रामानंद जी सुबह चार बजे गंगा स्नान के लिए जाते हैं, तो मैं भी उनसे पहले जाकर गंगा किनारे पर बनी जो सीढ़ियां हैं उन पर लेट जाऊंगा। ठीक है, उन्होंने यहाँ पर उन्होंने ऐसा ही किया था। क्लियर है। उसके बाद एक दिन एक दिन सुबह जल्दी उठकर ये गंगा किनारे गए और ये पंचगंगा घाट की सीढ़ियों पर लेट गए। यानी एक दिन संत कबीरदास जी सुबह जल्दी उठकर ये गंगा किनारे गए और वहां पर ये पंचगंगा घाट की सीढ़ियों पर लेट गए संत कबीरदास। उसके बाद रामानंद जी गंगा स्नान करने के लिए सीढ़ियों से उतर ही रहे थे, तभी उनका पैर कबीर के शरीर पर पड़ गया। यानी जो रामानंद जी थे गंगा स्नान करने के लिए सीढ़ियों से उतर ही रहे थे, तभी जो उनका पैर, जो कबीर का जो शरीर है उस पर पड़ गया था रामानंद जी का पैर। उनके मुख से तत्काल राम राम शब्द निकल पड़ा। यानी उसके मुंह से तत्कालीन उसके बाद ही पैर पड़ने के बाद ही राम राम शब्द निकल पड़ा। ठीक है, क्लियर है। उसके बाद उसी राम शब्द को कबीर ने दीक्षा मंत्र मान लिया। यानी कि उसी जो राम शब्द को कबीर ने दीक्षा मंत्र मान लिया। ठीक है, उसके बाद और रामानंद जी को अपना गुरु स्वीकार कर लिया। यानी उन्होंने जो रामानंद जी को अपना गुरु स्वीकार कर लिया। ठीक है, क्लियर है यहाँ। उसके बाद कबीर दास जीवन के आखिरी समय वो मगहर चले आए। यानी जो कबीर दास जी हैं जीवन के जो आखिरी समय था उसका, तब वो मगहर चले आए। और अब से लगभग 500 साल पहले वर्ष 1518 ईस्वी में यहीं इनकी मृत्यु हुई। यानी अब से 500 साल पहले वर्ष 1518 ईस्वी में यहीं इनकी मृत्यु हुई थी। कहाँ पर हुई थी? मगहर में इसकी मृत्यु हुई थी कबीर दास की। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? किसी बात कोई दिक्कत हो तो comment कर सकते हैं। अब हम इसके जो अगला जो topic है, इसकी जो सेकंड topic है उस पर हम चलते हैं। वो topic भी लिखना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब इसका जो ये topic जो अगला वो है इसकी कृतियाँ। क्या है कृतियाँ, जिसे हम प्रमुख रचनाएं भी कहते हैं। कृतियाँ इसकी इस प्रकार मैंने शॉर्ट तरीके में लिख रखी है। संत कबीरदास की रचनाएं निम्नलिखित हैं। यानी इसकी जो कबीरदास की जो रचनाएं हैं वो निम्नलिखित हैं। ठीक है, यानी कि बहुत ज़्यादा हैं।
उनमें प्रसिद्ध रचनाएं इस प्रकार है, यानी उनमें से जो प्रसिद्ध रचनाएं, जो बेहतरीन रचना है वो इस प्रकार जो मैंने लिख रखी हैं इस जीवन परिचय में। सबसे पहले हम जो पहली है उसकी वह देखते हैं बीजक रचना। यह लिखना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बीजक एक महत्वपूर्ण रचना है, यानी जो बीजक रचना है वो एक महत्वपूर्ण रचना है जिसके तीन भाग हैं। यानी जो बीजक रचना है ना उसके तीन भाग, कितने भाग हैं? तीन भाग हैं, ठीक है। सबसे पहला है साखी, दूसरा शब्द, तीसरा रेमेनी। क्या है इसके तीन भाग? साखी, शब्द और तीसरा है रेमेनी। ये इस बीजक रचना के तीन भाग हैं, ठीक है। उसके बाद जो उसकी अन्य रचनाएं मैंने लिख रखी, इंपॉर्टेंट रचना वो इस प्रकार है: अनुराग सागर, साखी ग्रंथ, शब्दावली, कबीर ग्रंथावली आदि। यानी कि जो इसकी जो अन्य रचना दोबारा पढ़ेंगे, अनुराग सागर, साखी ग्रंथ, शब्दावली, उसके बाद है कबीर ग्रंथावली आदि। ये इसकी इम्पोर्टेंट रचना यानी कि जो कृतियां हैं, जो प्रमुख रचनाएं वो हैं, ठीक है। मैंने बहुत ही शॉर्ट तरीके से लिखी नहीं, इसकी रचनाएं बहुत सारी हैं। उसके बाद जो अगला टॉपिक है वो है साहित्यिक परिचय। ये भी लिखना बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। साहित्यिक परिचय इसका इस प्रकार है, जैसे कि मैंने लिख रखा है, ये भी मैंने शॉर्ट तरीके से लिख रखा, नहीं बहुत लंबा है ये, ठीक है ना। इसका साहित्यिक परिचय इस प्रकार है, कबीर दास जी निर्गुण निराकार ईश्वर में विश्वास रखते थे। यानी जो कबीर दास जी है ना वो निर्गुण निराकार ईश्वर में विश्वास रखते थे कबीर दास। इनका मानना था कि ईश्वर कण कण में विद्यमान है। यानी जो कबीर दास का मानना था कि जो ईश्वर है कण कण में विद्यमान, यानी कि हर जगह वो विद्यमान है, हर जगह है, कबीर का यह मानना था ईश्वर, ठीक है। उसके बाद यही कारण है कि अवतारवाद, बहुदेववाद तथा मूर्ति पूजा का खंडन करते थे। यानी कि यही कारण है कि अवतारवाद, उसके बाद बहुदेववाद है न, मूर्ति पूजा का खंडन करते थे कबीरदास जी, ठीक है। उसके बाद है कबीरदास की काव्य में समाज सुधार की भावना स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। यानी कि जो कबीरदास जी हैं उसकी काव्य में समाज सुधार की भावना स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, ठीक है। ये इसका जो साहित्यिक परिचय वो कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। अगला जो टॉपिक है वो टॉपिक भी लिखना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये टॉपिक है भाषा शैली का। किसका है? भाषा शैली का। भाषा शैली भी लिखना बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है। और भाषा शैली इसकी कबीरदास की इस प्रकार है। कबीरदास जन सामान्य के कवि थे, यानी जो कबीरदास जी है ना वो जन सामान्य के कवि थे, यानी कि साधारण कवि थे कबीर दास, ठीक है। उसके बाद है अतः इन्होंने सीधी सरल भाषा को अपनाया है। जो कबीर दास जी हैं ना, इन्होंने सीधी सरल भाषा को अपनाया है कबीर दास ने। उसके बाद है इनकी भाषा में हिंदी भाषा की सभी बोलियों की भाषा सम्मिलित है, यानी इनकी भाषा में जो हिंदी भाषा से रिलेटेड जो भाषा है सभी बोलियों की भाषा सम्मिलित, जैसे कि राजस्थानी, उसके बाद है हरियाणवी, पंजाबी, खड़ी बोली, अवधी, ब्रज भाषा के शब्दों आदि की बहुलता प्रकट होती है। दोबारा इन भाषाओं को हम पढ़ेंगे, जैसे कि राजस्थानी, हरियाणवी, पंजाबी, खड़ी बोली, अवधी, ब्रज भाषा के शब्दों आदि की बहुलता प्रकट होती है। उसके बाद है अतः पंचमेल खिचड़ी अथवा सिद्धुकड़ी भाषा कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पर इसकी जो भाषा शैली है वो पूरी तरीके से ही कंप्लीट हो जाती है, ठीक है, और जीवन परिचय भी पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है। अगर यहाँ तक आपको थोड़ी सी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ वीडियो को लाइक और चैनल को दो सब्सक्राइब, और बगल में जो घंटी है ना उसको भी प्रेस करो ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अगर आपको किसी बात की अगर दिक्कत हो तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, मैं उसको रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा।